Hello everyone, welcome back to my channel Priya Loves Kitchen. आज मैं लेके आई हूँ स्नैक्स की रेसिपी। बहुत ही खास्ता पूड़ी बनकर तैयार होगी। इसे आप टी टाइम में कभी भी बनाकर सर्व कर सकते हैं या ऐसे भी रेगुलर पूड़ी की जगह ये बनाकर आप खा सकते हैं। बहुत ही स्वादिष्ट बनकर तैयार होता है। तो जल्दी जल्दी से देखते हैं। यहाँ पे मैंने लिया है एक बड़े साइज़ का प्याज, इसको रफली चॉप कर लिया है। आप दो प्याज भी ले सकते हैं। बड़े साइज़ का आलू है, दो आलू ले सकते हैं। 2 से 3 हरी मिर्च को ना बारीक कट करके इसमें डाल देंगे। आधा इंच अदरक है, 7 से 8 लहसुन का कली है। सारी चीज़ों को ना हम बिल्कुल फाइन पेस्ट बनाएंगे पहले, और इस तरह का पेस्ट हमें बना के तैयार करना है। उसके बाद ना एक लेंगे बड़ा सा बॉल, उस पर रखेंगे स्टेनर, और ये जो हमने पेस्ट अभी बना कर रखा है इसको हम इस तरह से स्पून की हेल्प से ना छान लेंगे ताकि जो भी इम्प्योरिटीज़ हो वो हट जाए। तो इस तरह से हमें इसे ना प्रेस करते हुए अच्छे से छान लेना है ताकि कोई भी बड़ा पार्टिकल्स में ना रहे। और हमें पानी का यूज़ बिल्कुल भी नहीं करना है इसमें। तो ये जो भी बड़ा पार्टिकल्स था ना ये स्टेनर में रह गया है, ये हम हटा देंगे। और स्टेनर के नीचे भी जितना लगा हुआ है ना बैटर, वो भी हम स्पून की हेल्प से इस तरह से स्क्रैप करते जाएंगे और इस बैटर में मिला देंगे। तो सारा स्पून की हेल्प से हम इसमें मिला देते हैं। और उसके बाद हम डालेंगे एक छोटा चम्मच नमक का, लाल मिर्च है ये चिली फ्लेक्स एक छोटा चम्मच, आधा छोटा चम्मच ब्लैक पेपर, काली मिर्च, कस्तूरी मेथी है ये एक चम्मच, 2 चम्मच जो छोटा चम्मच ही है ये सफ़ेद तिल का, 1/4 छोटा चम्मच ये हींग का है, 1 चम्मच हम तेल डालेंगे ताकि इससे ना हमारा पूड़ी अच्छे से क्रिस्पी बने। तो ये सारी चीज़ों को पहले हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और उसके बाद हम इसमें डालेंगे गेहूं का आटा। पानी हमें बिल्कुल भी यूज़ नहीं करना है। तो पहले हम सारे मसालों को जो हमने पेस्ट बना के रखा था उसके साथ अच्छे से मिक्स करेंगे। पानी बिल्कुल भी हमें यूज़ नहीं करना है। तो ये हमारा रेडी हो गया है। अब मेजरिंग कप से यहाँ पे मैंने 250 ग्राम पहले आटा लिया है। हमें पूड़ी की तरह जो हम नॉर्मल घर में पूड़ी का आटा बेलते हैं ना, हल्का सख्त रखते हैं उसके आटे को, बिल्कुल वैसा ही सख्त हमें इसका आटा गूँथना है। थोड़ा थोड़ा करते जाएंगे हम इसमें डालते जाएंगे बैचेस में आटा को। पानी बिल्कुल भी यूज़ नहीं करना है हमें। तो मैंने पहले कप का ख़त्म कर लिया था, दूसरा कप ये यूज़ किया है। तो मैं बताऊंगी कि मैंने कितना आटा इसमें यूज़ किया है। थोड़ा थोड़ा करके डालते जाएंगे। तो मैंने 250 ग्राम्स पहले ऑलरेडी ले लिया था, उसके बाद फिर से 250 ग्राम्स का मैंने 1/4 पार्ट इसमें डाला है। तो बिल्कुल सख्त आटा हम बनाकर तैयार करेंगे, पूड़ी का जैसा हम नॉर्मल घर में बेलते हैं वैसा। तो ये हमारा आटा रेडी हो गया है। तो मैंने 1.5 कप मैंने 250 ग्राम्स और 175 ग्राम्स यूज़ किया है।
तो टोटल 350 ग्राम्स के लगभग मैंने आटा इसमें यूज़ किया था। इसको कवर करके 25 मिनट्स के लिए हम रख देंगे। तो आधे घंटे के बाद मैंने इसको देख के एक बार अच्छे से इसको नेट कर लेंगे, गूँथ लेंगे और इसके ना छोटा छोटा लोई हम जो पूड़ी का बनाते हैं वैसा बॉल्स बना लेंगे इस तरह से। और मैं तेल भी गर्म होने के लिए रख दिया था। तेल अच्छा गर्म होना चाहिए, जैसे नॉर्मल हम पूड़ी बेलते हैं घर में तो तेल हम काफ़ी गर्म रखते हैं, बिल्कुल इसके लिए भी हमें तेल काफ़ी अच्छे से गर्म चाहिए। तो एक एक करके हम इस तरह से पूड़ी इसमें डालते जाएंगे। बहुत ही स्वादिष्ट बन के तैयार होता है। कभी भी आप इसको बना सकते हैं ऐसे ही रायते के साथ या किसी भी चीज़ के साथ, चाय के साथ आप कभी सर्व करें या कभी बाहर जर्नी में जा रहे हैं तो ये आप बना के डेफिनेटली ले सकते हैं। ट्राई कीजिएगा इस रेसिपी को, बहुत ही स्वादिष्ट बन के तैयार होता है। पूड़ी भी बहुत अच्छा फूला फूला बनेगा इस तरह का, देखिए। और इस बैटर को आप आराम से फॉर अ वीक स्टोर करके रख सकते हैं। पानी हमने यूज़ नहीं किया है बिल्कुल भी, 1 टेबल स्पून भी पानी हमने इसमें यूज़ नहीं किया है। तो सारा पूड़ी हम इसी तरह से बनाकर निकाल लेंगे। बहुत ही क्रिस्पी, बहुत ही स्वादिष्ट पूड़ी बन के तैयार होता है। तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा इस रेसिपी को और मुझे बताइए कमेंट सेक्शन में आपको ये रेसिपी कैसी लगी। सारा पूड़ी हम इसी तरह से, ये जो स्नैक्स है हम इसी तरह से बनाकर तैयार कर लेंगे पूड़ी की तरह। देखिए कितना अच्छा बन के तैयार हुआ है, खाने में भी बहुत स्वादिष्ट बनता है, सबको बहुत पसंद आएगा। ज़रूर ट्राई कीजिएगा इसको। तो सारा हम इसी तरह से बनाकर तैयार कर लेंगे। और यहाँ पे मैंने खीर के साथ सर्व किया, आपको चाहिए तो किसी भी चीज़ के साथ सर्व करें। Thanks for watching, enjoy.